हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम फिर से हाजिर हैं एक नए रेसिपी के साथ। तो दोस्तों आज हम आपको बनाना सिखाएंगे आलू की पकौड़ी कैसे बनाई जाती है। तो दोस्तों जिसके लिए हमें आवश्यक सामग्री चाहिए, तो हमने ले लिया है आलू और बेसन, और इसमें हमने एक रुपये वाला मसाला इस्तेमाल किया है। और उसके बाद जो कि तो इसमें थोड़ा सा नमक मिलाना है। नमक को मिला करके अच्छी तरह से, तो दोस्तों इसके बाद हमने मिलाया है अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट, जो हमने इसको कूट कर रखा हुआ था उसको मिला दिया है। और अब इसको में इसमें हम पानी मिलाकर अच्छी तरह से इसको इसका घोल बना लेंगे। तो दोस्तों पानी ज़्यादा नहीं मिलाना है, इतना मिलाना है कि ताकि जो आलू इसमें जब डालें तो उसका जो बेसन है इसमें आलू में चपट जाए। तो दोस्तों थोड़ी सी हल्दी हमने इस्तेमाल की है। जैसा कि हमारा जो बेसन का घोल है बन के तैयार हो चुका है। तो दोस्तों अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि हमने गैस चला लिया है और कढ़ाई रख दी है। तो जब दोस्तों जब तक हमारी गैस कढ़ाई गर्म होती है तब तक हम जो कि बेसन में कटे हुए जो आलू हैं इसको मिला लेते हैं। तो इसको मिला लेना है और देखते रहना है कि इसमें बेसन चपकते रहे। तो दोस्तों जैसा कि हमारा तेल गर्म हो चुका है, अब इसमें हम एक एक करके डालेंगे। तो दोस्तों जैसा कि इसको धीरे धीरे आंच में पकाते रहना है ताकि अच्छी तरह से पक जाए। तो दोस्तों जैसा कि हमारा आलू जो पकौड़ी है इसको बीच बीच में से पलटते रहना है ताकि अच्छी तरह से पक जाए। तो दोस्तों जैसा कि पकौड़ी हमारी बनके तैयार हो चुकी है, अब इसको हम निकालेंगे। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।